जय माता दी दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ नवरात्र में मिले ये संकेत तो समझ जाएं खुलने वाली है आपकी किस्मत। नवरात्र आरंभ होने के साथ शुरू हो जाता है भक्तों में शक्ति को प्रसन्न करने का दौर। पुराणों के अनुसार कुछ ऐसे संकेत हैं जिससे पता चलता है कि धन की देवी के साथ समस्त ब्रह्मांड की शक्तियां आप पर मेहरबान हैं। shastra के अनुसार नवरात्र में कंजक पूजन का विशेष महत्व है। दो साल की कन्या से लेकर नौ साल की कन्या तक माँ का स्वरूप माना जाता है। माना जाता है कि आहुति, उपहार, भेंट, पूजा पाठ और दान से माँ दुर्गा इतनी खुश नहीं होती जितनी कंजक पूजन और लोंगड़ा पूजन से होती है। अपने भक्तों को संसारिक कष्टों से मुक्ति प्रदान करती है। नौ दिनों में कोई कंजक अपनी इच्छा से अपने हाथों से सिक्का थमा दे तो समझ जाएं निकट भविष्य में धन की देवी आपके घर में निवास करने वाली है। भारतीय संस्कृति में सोलह श्रृंगार को शुभता का संकेत माना जाता है। जिस घर की महिलाएं सोलह श्रृंगार करती हैं, वहां पर सुख और समृद्धि अपना बसेरा बनाकर वास करती हैं। नवरात्र में महिलाएं खास तौर पर सजती संवरती हैं। जिस दिन आपको किसी ऐसी महिला के दर्शन हो जाएं जो सोलह श्रृंगार से सजी हो, उस दिन आपको काम में सफलता प्राप्त होगी। सपने में कोई माचिस जलाता है तो उसे ऐसी जगह से धन की प्राप्ति होती है जहां से कोई उम्मीद नहीं होती। यदि सपने में कोई चेक लिख कर दे तो इसका मतलब आपको विरासत में धन मिल सकता है तथा व्यवसाय में वृद्धि हो सकती है। सपने में कोई यदि आप पर कानूनी मुकदमा चला रहा है जिसमें वह निर्दोष छूट गया है तो इससे आपको अतुल धन संपदा की प्राप्ति हो सकती है। किसी को धन उधार दे रहे हैं तो अत्यधिक धन की प्राप्ति हो सकती है। सफेद गाय का दिखना अथवा घर के बाहर आना शुभ संकेत है। सुबह के समय शंखनाद अथवा मंदिर की घंटियां सुनना दिन को सुहाना बनाता है। यात्रा के आरंभ में हमें ब्राह्मण, घोड़ा, हाथी, फल, अन्न, दूध, दही, गौ, सरसों, कमल, श्वेत वस्त्र, मोर, जलपूर्ण कलश, मिट्टी, कच्चा रत्न, पगड़ी, बैल, संतान सहित स्त्री, मछली, पालकी दिखाई दे तो ये शुभ संकेत होते हैं। यदि रात्रि को उल्लू के दर्शन हो जाएं तो इसका अर्थ है धन का नुकसान होने वाला है। लेकिन प्रातःकाल उल्लू की आवाज सुनना बहुत ही मंगलकारी माना गया है। यदि किसी के आंगन में उल्लू मरा हुआ मिले तो, तो उस घर में पारिवारिक कलह का सूचक है। यदि किसी विशेष स्थान पर उल्लू नियमित रूप से आने लगे तो उसे भयानक व दुखदाई घटना का सूचक माना जाता है। तो दोस्तों ये थे नवरात्र में मिले यह संकेत, तो समझ जाएं कि खुलने वाली है आपकी किस्मत। इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।